हेलो दोस्तों, मैं Deepak Mahobia, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं तो आपने ये तो ज़रूर सुना होगा कि जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं उनके बाइंग या सेलिंग बिहेवियर के हिसाब से मार्केट बढ़ता या घटता है। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं FII का ट्रेड डाटा और सेंसेक्स की चाल। तो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बहुत शॉर्ट में ये समझ लेते हैं कि जो स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं उनको दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। एक है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और दूसरा है रिटेल इन्वेस्टर। रिटेल इन्वेस्टर आप और मैं जैसे लोग, नॉर्मल आम पब्लिक जो स्टॉक मार्केट में निवेश करती है। फिर दूसरा हो गया इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर में कौन लोग आते हैं? तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर में आते हैं बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन जैसे कि पेंशन फंड्स हो गया, इंश्योरेंस कंपनीज हो गई, mutual funds हो गए, बड़े-बड़े इन्वेस्टर ग्रुप्स हो गए, बैंक्स हो गया इत्यादि। अब ये जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं उनको फर्दर दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। एक है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और दूसरा है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। तो अभी सेंसेक्स के टर्म पे बात करें तो जो बाहर के इन्वेस्टर हैं, बाहर के जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं वो हमारे मार्केट में निवेश करते हैं, उनको कहते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। और जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर जैसे कि यहाँ पे लोकल म्यूचुअल फंड कंपनी हो गई, इंश्योरेंस कंपनी हो गई, वो अगर मार्केट में निवेश करती है तो वो हो गई डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। तो यहाँ हमारा मेन फोकस रहेगा फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का। और अगर आपने जो बात सुना है उसको और अगर डीप में जाएंगे तो आपने शायद यही सुना होगा कि जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं वो अगर मार्केट में बाई करते हैं तो मार्केट अप जाता है, अगर वो सेल करते हैं तो मार्केट डाउन जाता है। अब इसको कुछ आंकड़ों से समझने की कोशिश करेंगे कि क्या ये सच में ऐसा होता है, क्या हमेशा होता है या फिर रियल में उनका इम्पैक्ट होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर दिन उनके बाइंग या सेलिंग बिहेवियर से मार्केट ऊपर या नीचे जाता है। तो इसके लिए मैंने 18 जून 2020 का ये डाटा लिया है। ये data basically foreign institutional investor द्वारा किए गए ट्रेड डाटा है। तो 18 जून 2020 को FII और FPI दोनों मिला के अगर देखें तो जो कैश मार्केट में उन्होंने जो बाई किया है वो किया है 4,918 करोड़ रुपए का। और अगर सेल देखें तो उन्होंने 5,551.43 करोड़ का सेल किया है। तो नेट वैल्यू यहाँ पे आ गया पॉजिटिव 366.57 करोड़ का उन्होंने नेट निवेश किया है। तो अप्रॉक्सीमेट अगर बाई और सेल को देखें, अगर 5000, 5000 करोड़ भी लेते हैं तो करीब 10,000 करोड़ का ट्रेडिंग FII के द्वारा हुआ है। अब ये डिपेंड करता है कि डेली कैश मार्केट में ट्रेड कितना होता है। अगर मैं एज्यूम करूं कि डेली कैश मार्केट में ट्रेड 50 से 60 हज़ार करोड़ का होता है तो उसमें ये 10,000 करोड़ का अगर ट्रेड FII के द्वारा हो रहा है तो वो मायने रखता है, या कहें 20% वेटेज है उनका। और ये डिपेंड करता है, ये तो एक दिन का डाटा है, वैसे ही अगर बाकी दिन का भी डाटा देखेंगे तो ये काफ़ी फ्लक्चुएट होता है। तो यहाँ पे अगला हम बात करते हैं कि मंथली इनका मंथली फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स द्वारा भारतीय मार्केट में कैसा ट्रेड हुआ है। तो ये तो काफ़ी लंबा डाटा है तो मैं पूरे डाटा को आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन हाँ आप ये देख सकते हैं, अगर मई से ही अगर चालू करें तो मई से लेके ये 2018 अप्रैल तक का डाटा है, जिसमें पहला कॉलम तो डेट का है, दिख ही रहा है। दूसरा कॉलम है जो ग्रॉस परचेज, जो उन्होंने कितना परचेज किया है वो। तीसरा कॉलम है वो है ग्रॉस सेल्स का, और उसके बाद में चौथा कॉलम है नेट परचेज या सेल्स का। अगर नेट परचेज है तो वो पॉजिटिव ग्रीन में है, नहीं तो वो रेड में है, और माइनस भी है अगर रेड में है तो। तो अगर मैं सिर्फ मई 2020 महीने का, ये महीने का डाटा है, तो अगर ये मई 2020 का अगर मैं डाटा देखूं तो ये है करीब एक लाख पचपन हजार नौ सौ सतहत्तर दशमलव चार एक करोड़ रुपए का उन्होंने ग्रॉस परचेज किया है और सेल किया है एक लाख बयालीस हजार बैसठ दशमलव नौ दो करोड़ रुपए का। इस बाई और सेल के अंतर को देखें तो पॉजिटिव रहा है मई में, और वो रहा है तेरह हजार नौ सौ चौदह दशमलव चार नौ करोड़ रुपए का पॉजिटिव इनफ्लो हुआ है स्टॉक मार्केट में FII के द्वारा। अगर ये सभी डाटा में अगर लार्ज वैल्यू देखूं तो मुझे मार्च के महीने का वैल्यू बहुत लार्ज दिख रहा है। तो मार्च के महीने का वैल्यू अगर देखें तो एक लाख चौवन हजार नौ सौ चार दशमलव पाँच एक करोड़ का नेट का ग्रॉस परचेज हुआ है और दो लाख बीस हजार सात सौ इक्कीस दशमलव दो एक करोड़ का सेल हुआ है। तो जो टोटल नेट अगर परचेज सेल की बात करें तो ये माइनस में रहा, मतलब आउटफ्लो रहा, और वो रहा पैंसठ हजार आठ सौ सोलह दशमलव सात शून्य करोड़ रुपए का। अब क्या करते हैं, ये जो चार्ट, ये डाटा जो है, इसको एक चार्ट के फॉर्म में देखते हैं। अब इस चार्ट के फॉर्म में देखने से तो ये है, ये सेंटर लाइन है वो जीरो है, तो जीरो के ऊपर में जो है जो नेट फ्लो पॉजिटिव रहा है वो अप में दिखा है, और जो नेट फ्लो निगेटिव में रहा है वो जीरो के डाउन पे है। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि 2018 अप्रैल से लेके मई 2020 तक के टाइम में मार्च 2020 वाला पीरियड ही ऐसा पीरियड है जिसमें सबसे ज़्यादा आउटफ्लो हुआ है, और उसी तरह मार्च 2019 का पीरियड था जिसमें सबसे ज़्यादा नेट इनफ्लो हुआ था। तो देखो एक साल में कितना अंतर। और अब 2020 का तो सबको मालूम है उसका मेन रीज़न क्या है, पूरे विश्व में अनसर्टेनिटी है, तो जिसके कारण अगर कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ जाती है कोई कंट्री के बारे में कि उन्होंने कोई ड्रग बना लिया है तो उस मार्केट, उनका मार्केट अप हो जाता है, या कोई कंपनी जो है वो बताती है कि हाँ उन्होंने कुछ प्रोग्रेस किया है कोरोना वायरस के वैक्सीन के लिए, तो उस कंपनी का शेयर का भाव बढ़ जाता है। तो इसी तरह से हुआ है। और जैसे, और ये पीरियड है जब भारत में लॉकडाउन घोषित किया गया था, तो जैसे ही लॉकडाउन की घोषणा हुई इंडिया में, उसके बाद में तुरंत FII ने अपना पैसा मार्केट से पुल कर लिया, जिसके कारण मार्केट बुरी तरह से गिरा था। तो यहाँ पे अब ये देखना है कि FII ने ही मार्केट से पैसा निकाला था कि और दूसरे ने निकाला था। तो अभी अब अभी सिर्फ अंडरस्टैंडिंग है कि FII के बारे में। तो यहाँ पे ये, ये चार्ट तो अभी समझ में आ गया जिसमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे तो दिख रहा है। अब क्या करते हैं, अब एक बार सेंसेक्स का भी चार्ट देखते हैं उसी पीरियड से, जिस पीरियड से हमने FII का नेट फ्लो डाटा लिया है। तो यहाँ पे अगर ऐसे देखें तो ये समझ में आ रहा है कि मार्केट अक्टूबर 2018 से तो अप ही अप गया है, बीच में थोड़ा डाउन था, उसके बाद में जब मार्च का पीरियड आया तो फिर बुरी तरह से मार्केट गिरा है। तो ये तो पक्का हो गया है कि जो मार्च वाले महीने में, अब बात ये नहीं है कि सिर्फ FII ने पैसा निकाला है, हो सकता है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने भी पैसा निकाला होगा, रिटेल इन्वेस्टर्स ने भी पैसे निकाले होंगे, बट रिटेल इन्वेस्टर का हालत ऐसा होता है कि वो जो है जब तक उनको पता चलता है कि उनको मार्केट से पैसा निकालना है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। और ये ये बात रिटेल इन्वेस्टर को बहुत अच्छे से समझना है, लेकिन हमेशा वो गलती करवा देते हैं और उसका मेन रीज़न होता है कि कोई भी वो अपने निवेश से वो लोग इमोशनली अटैच हो जाते हैं। अब ये जो सेंसेक्स की सेंसेक्स का चार्ट है और FII का डाटा है, उन दोनों को एक स्लाइड में ला के देखने की कोशिश करते हैं कि क्या रहा। अब यहाँ पे देखने से ये तो समझ में आ रहा है कि मार्केट FII के डाटा, FII के नेट फ्लो के हिसाब से कुछ बार तो काफ़ी ज़्यादा रिएक्ट किया है, लेकिन कई बार ऐसे भी हैं कि मार्केट वैसा रिएक्ट नहीं किया जैसा FII का फ्लो हुआ है। अब जैसे FII के चार्ट में ही देखते हैं तो दिसंबर के बाद से तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये सब पीरियड में जो है उनके उन्होंने नेट आउटफ्लो ही किया है। लेकिन अगर हम मार्केट को देखें तो स्टॉक मार्केट जो है वो 2020 में एकदम से FII के फ्लो को फॉलो नहीं किया है। उसी तरह से जुलाई 2018 से अक्टूबर 2018 के पीरियड को भी देखेंगे तो भी देखने से ये तो समझ में नहीं आता कि उनका कि उनका नेट फ्लो पॉजिटिव रहा तभी मार्केट अप हुआ। तो इस बात से ये निष्कर्ष तो निकाल सकते हैं कि जो FII का जो नेट इनफ्लो या आउटफ्लो होता है उसका मार्केट पे असर हो सकता है, लेकिन वही एक मेन फैक्टर है जिसके कारण मार्केट बिहेव करता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट में दूसरे प्लेयर भी हैं और वो दूसरा प्ले, दूसरा मेन प्लेयर है वो है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। तो होता कई बार ये है कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर सेल करते हैं, उसी पीरियड में डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है वो बाई करते हैं, तो वो मार्केट को कंपनसेट कर देते हैं। दिक्कत मार्केट की तब होती है जब FII और DII दोनों के दोनों सेल करें। अब ये दोनों जब सेल करते हैं तो सीधी सी बात है कि FII को भी अपना प्रॉफिट देखना है, उनको अपना पैसे से वैल्यू जनरेट करना है। उसी तरह डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर को भी अपना जो जो पैसा जमा करते हैं उससे उनको वैल्यू क्रिएट करना है। वो वेट नहीं कर सकते कि जब मार्केट पूरा फॉल हो जाएगा और वो चुपचाप बैठे रहें, वो ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो तो कई सिचुएशन होता है जब दोनों सेल करते हैं, बट इसका उल्टा भी पॉसिबल है कि FII बाई करें, DII सेल करें, या FII सेल करें, DII बाय करें। एट तो एट लास्ट आपको मैं ये कहना चाहता हूँ कि as a retail investor investor आपको ये देखना है कि मार्केट में FII और DII दोनों का नेट इनफ्लो कैसा है। और आपको एक बात ये भी ध्यान में रखना है कि FII हो गए या DII हो गए, कई बार वो क्या करते हैं कि वो एक ही दिन में जो है अपना पूरा पैसा जो निकालना रहता है वो निकालते नहीं, वो धीरे-धीरे निकालते हैं। उसके पीछे रीज़न ये है कि अगर जैसे ही मार्केट को पता चला कि FII को एक पर्टिकुलर स्टॉक में सेलिंग कर रहे हैं तो सब के सब फिर वो सेल करने में कूद जाते हैं, तो वो पता ना चले करके उनका पूरा जो इन्वेस्टमेंट बिहेवियर होता है वो लॉन्ग टर्म के लिए होता है। कई बार वो काफ़ी लंबा समय लेते हैं एक्यूमुलेट करने के लिए स्टॉक को, उसी तरह सेल करने के समय भी वो जो है वो थोड़ा लंबा समय लेके चलते हैं। बट जो FII और DII का डाटा अगर आप फॉलो करो तो आपको पता चल जाएगा कि आपको किस डायरेक्शन में ट्रेड करना है और मार्केट किस दिशा में जा सकता है। यहाँ पे मैं आपको एक बार और दिखाने के लिए जस्ट एक कंपैरिजन के लिए जो सेंसेक्स का क्लोजिंग वैल्यू है और FII का डाटा है 10 जून से लेके 18 जून के पीरियड का यहाँ पे मैं डाटा दिखाया हूँ। तो अगर आप देखेंगे कि 10 जून को FII का नेट फ्लो था minus nine one nine point two six, Sensex closing था thirty four thousand two hundred and forty seven point zero five. अब अगले दिन, अगले दिन 11 जून को FII ने नेट सेल किया आठ सौ, आठ सौ पाँच दशमलव एक चार करोड़ रुपए का, लेकिन सेंसेक्स यहाँ पे सेंसेक्स भी डाउन रहा तैंतीस हजार पाँच सौ अड़तीस दशमलव तीन सात, तो ये मिल गया, मैच खा गया। दूसरा दिन 12 जून 2020 को FII का नेट परचेस रहा minus one three one one point four nine crore, net sale रहा। 12 जून 2020 को सेंसेक्स का वैल्यू रहा तैंतीस हजार सात सौ अस्सी दशमलव आठ नौ, जो कि प्रीवियस डे से पॉजिटिव में था। तो इस दिन मार्केट अप रहा, भले ही FII ने सेल किया। तो इस दिन क्या हुआ हो सकता है, इस दिन DII ने काफी ज्यादा खरीदारी की होगी। इसी तरह से अगर अब 16 जून की बात करें तो 16 जून को भी FII ने नेट परचेस सेल देखें उनका तो minus one four seven eight point five two crore, but वही 16 जून को सेंसेक्स का क्लोजिंग था तैंतीस हजार छह सौ पाँच दशमलव दो दो, जो कि पिछले दिन के क्लोजिंग तैंतीस हजार दो सौ अट्ठाईस दशमलव आठ जीरो से ज्यादा रहा। तो यहाँ पे भी उल्टा हुआ। फिर 18 जून को तो नेट परचेस उनका पॉजिटिव रहा, बट सेंसेक्स भी यहाँ पे पॉजिटिव क्लोज हुआ। तो इसको देखने से ये तो समझ में आ गया कि करीब 6 दिन का डाटा देखें तो 2 दिन जो है वो सेंसेक्स का क्लोजिंग FII के नेट परचेस सेल से अपोजिट में रहा, बाकी 4 दिन जो है उनके फेवर में रहा। तो इस तरह से आप जो है आप जब निवेश करते हैं तो आपको सिर्फ एक ही डाटा की FII अगर बाई कर रहा है तो बाई करना है या वो सेल कर रहा है तो सेल करना है, नहीं, यहाँ पे ऐसे उल्टा भी हो सकता है। बट हाँ, आपको FII और DII के बिहेवियर को देखना है कि वो कर क्या रहे हैं। दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हैं तो धीरे-धीरे आपको कई सारी स्टैटिस्टिक्स, कई सारे ऐसी ऐसी बातें पता चलेंगी जो हो सकता है शुरू में आपको पता चल जाए लेकिन आप उसके ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हो, लेकिन धीरे-धीरे आपको पता चलते जाएगा कि मार्केट सिर्फ फंडामेंटल पे नहीं चलता है, मार्केट कई सारी चीज़ें हैं जिसके कारण मार्केट अप एंड डाउन हो सकता है। एक, एक गलत खबर भी जो है मार्केट को इम्पैक्ट कर सकती है। यूएस के प्रेसिडेंट ने कुछ कहा, उसका इम्पैक्ट इंडियन स्टॉक मार्केट पे हो सकता है। यूएस के फेड ने कुछ कहा, उसका इम्पैक्ट इंडियन स्टॉक मार्केट पे हो सकता है। यहाँ के प्रधानमंत्री या फिर वित्त मंत्री ने कुछ कहा, उसका इम्पैक्ट स्टॉक मार्केट पे हो सकता है। दो देशों के बीच में संबंध कैसे हैं, उसका असर स्टॉक मार्केट पे हो सकता है। ऑयल प्राइस, उसका असर स्टॉक मार्केट पे हो सकता है। इंटरेस्ट रेट, उसका असर स्टॉक मार्केट पे हो सकता है। ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जिसका असर स्टॉक मार्केट पे हो सकता है और सबका स्टडी करना तो मुश्किल है, बट यहाँ पे आपको ये समझना है तो FII या DII इनके लिए जो भी ट्रेड करते हैं वो प्रोफेशनल होते हैं, तो उनको अच्छे से समझ में आ चुका होता है कि मार्केट क्या करने वाला है, क्या होने वाला है। अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो मैं ये कह सकता हूँ कि आप भी सुखी रहेंगे और आप जो है ऐसे ट्रैप में नहीं फंसेंगे जहाँ पे वो पैसा निकाल के चले गए और उसके बाद में रिटेल इन्वेस्टर जो है वो अपना पैसा लॉस करके बैठे हैं। तो ये तो थी दोस्तों छोटी सी जानकारी जिसमें बार-बार मैं यही कहने की कोशिश किया हूँ कि जब आप स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं तो सिर्फ एक फैक्टर को देख के निवेश ना करें। अगर FII की बात करें तो खाली FII के डाटा को देख के ही जो है आप स्टॉक मार्केट के बिहेवियर का अंदाज़ा मत लगाएं, बहुत सारे फैक्टर होते हैं। हाँ, बट ये है कि जो भी पार्टी, जो पार्टी का वेटेज डेली के स्टॉक मार्केट के ट्रेडिंग में ज़्यादा होगा तो ऑब्वियस है उनके बाई सेलिंग का सेंसेक्स या Nifty के वैल्यू पे प्रभाव तो पड़ेगा ही। तो दोस्तों, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करोगे तो जब भी कोई मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास में नोटिफिकेशन के तौर पे उपलब्ध हो जाएंगे और आप मेरे वीडियो से फायदा उठा सकते हैं। अभी के लिए दोस्तों इतना ही, इंतजार करिए मेरे अगले वीडियो का। धन्यवाद।